नमस्ते, मैं Alpana Verma आज एक नए पाठ के साथ उपस्थित हूँ। आज का पाठ है चींटी और इस पाठ का कविता पाठ करके मैंने पहले एक वीडियो में पोस्ट किया हुआ है, उसका लिंक आपको इसके डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। Chinti kavita को सुमित्रानंदन पन्त जी ने लिखा हुआ है और यह पाठ मुझे एक छात्र ने भेजा है और इस तस्वीर में मुझे दो गलतियाँ दिखाई दी, जो कि एक यहाँ चींटी को देख लिखा है जबकि ये देखा होना चाहिए, और यहाँ पर पिपीलिका लिखा है, यहाँ पर पिपीलिका होना चाहिए, छोटी ई की मात्रा भी ला के साथ आएगी। कविता को समझने से पहले, उसकी व्याख्या को समझने से पहले कठिन शब्दों के अर्थ जान लेते हैं। और यहाँ देखिए, पहले लिखा है विरल, जो अन्य शब्द तो हमें अर्थ मालूम है। विरल, विरल का अर्थ होता है पतली या जो घनी ना हो। फिर यहाँ तम, तम का अर्थ होता है अंधेरा, और यहाँ पर तम के तागेसी, इससे इसको जो चींटी है वो जब चींटियाँ एक साथ मिलकर चलती हैं तो उनकी जो पंक्ति होती है उसके रंग और पतलेपन की ओर संकेत करते हुए कवि यहाँ इस तरह से आ, कह रहे हैं कि वह एक काले धागे सी दिखाई दे रही है। आगे देखते हैं यहाँ पिपीलिका। पिपीलिका का अर्थ होता है चींटी, पाती का अर्थ होता है पंक्ति, और सतत का अर्थ होता है कंटिन्यूअस या निरंतर, लगातार भी कह सकते हैं। अविरत का अर्थ है बिना रुके। गाय चराती धूप खिलाती, ये जो पंक्तियां हैं इससे हमें ये पता चलता है कि इनमें भी सामाजिक व्यवस्था होती है। जैसे कि आपने मधुमक्खियों के बारे में पढ़ा होगा, उनमें एक रानी होती है, श्रमिक मक्खियां भी होती हैं, तो इस तरह उसमें वह भी एक समाज है उनका और वे समाज के नियम से चलती हैं। तो इसी तरह से चींटियों का भी अपना समाज होता है और उनके अपने नियम होते हैं और उन्हीं के अनुसार वे अपने कार्य करती हैं। तो काम बटा भी होता है। तो उनमें भी गाय होती हैं, तो उनको वे चराने ले जाती हैं, यानी उनको बाहर धूप खिलाने ले जाती हैं। फिर बच्चों की देखभाल करने वाली भी चींटियां होती हैं। निगरानी का अर्थ है देखभाल और अरी का अर्थ है दुश्मन। तनिक थोड़ा सा या ज़रा। फिर है यहाँ बुहारती, बुहारती का अर्थ है सफाई करती, साफ करती। जनपथ जन का पथ, यानी जो लोगों के चलने का रास्ता है।
प्राणी सामाजिक सामाजिक प्राणी है चींटी, समाज में रहती है तो उनका भी अपना एक समाज है। श्रमजीवी का अर्थ है जो परिश्रम से जीने वाला जीव होता है, श्रमजीवी परिश्रम से जीने वाला। सुनागरिक, सु प्लस नागरिक, तो नागरिक मूल शब्द है, सु उपसर्ग है, अच्छा नागरिक। और जी को, जी यहाँ पर उसके मन के लिए है, उसके हृदय के लिए है। भूरे बालों की सी कतरन, कतरन कहते हैं कोई भी छोटा पतला टुकड़ा, वो कागज़ का भी हो सकता है, कपड़े का भी हो सकता है। और यहाँ पर कवि ने जो उपमान चींटी के लिए कहा है, भूरे बालों की सी कतरन, एक नया उपमान दिया है यहाँ। और यहाँ लिखा है समस्त मीन्स पूरे सारे, पृथ्वी धरती, निर्भय अर्थात निडर, जिसे कोई भय ना हो, निर उपसर्ग है इसमें और भय मूल शब्द है। विचरण घूमना, श्रम में तन्मय अर्थात वह अपनी मेहनत में लीन है, मेहनत में लगी हुई है, मेहनत करने में लगी। जीवन की चिंगी, चिंगी का अर्थ है चिंगारी, अक्षय जिस जो कभी क्षय ना हो, जो कभी क्षीण ना हो। तिल सी देह शरीर को कहते हैं तिलसी, तिल के समान। तिल छोटा सा सीड होता है, बीज होता है सफ़ेद रंग का, जिसका तेल निकाला जाता है और वैसे भी खाया भी जाता है, उसकी गजक भी बनती है, तो बहुत छोटा सा होता है, तो उसके समान इसकी तुलना की गई है। तो यहाँ भी उपमा अलंकार हो गया। उसके बाद कवि कहते हैं प्राणों की रेलमिल झिलमिल सी, तो यहाँ कहने का आशय है कि जो इस पंक्ति का अर्थ समझ में आता है कि जो चींटी है उसमें जीवंतता होती है, वह अति जीवनपूर्ण है, उसमें जीवन शक्ति भरी हुई है और इधर उधर घूमती है, उसमें जो शक्ति है, जीवन शक्ति है, उससे भरी हुई वह यहाँ वहाँ घूमती है, ऐसा लगता है जैसे कि प्राणों की रेलमिल झिलमिल सी। फिर उसके बाद यहाँ मील, मीलों चलती, मील जो है वो भी जो दूरी नापने की इकाई है, जैसे हम किलोमीटर बोलते हैं, ऐसे माइल्स इंग्लिश में कहते हैं इसको, मील हिंदी में कहते हैं। अथक, अथक का अर्थ है बिना थके। कविता में चींटी किस किसका प्रतीक है? चींटी एक क्रियाशील श्रमिक का प्रतीक है। और कविता इस प्रकार है, जो पहला अंश हम पढ़ने जा रहे हैं उसको समझते हैं। चींटी को देखा वह सरल विरल काली रेखा, तमके धागे सी जो हिलडुल, चलती लघुपद पल पल मिलजुल, वह पिपीलिका पाती, देखो ना किस भांति, काम करती करती वह सतत, कन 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 के चुनती अविरत, गाय चराती धूप खिलाती, बच्चों की निगरानी करती, लड़ती अरी से तनिक न डरती, दल दल के सेना संवारती, दल के दल सेना संवारती, घर आंगन जनपद बुहारती। तो इसका संदर्भ आप लिखिए, आपकी पुस्तक का नाम आपको पता है, पाठ का नाम आपको पता है, तो इस तरह से शुरू कर सकते हैं क्योंकि युगवाणी से यह ली गई है और आपकी पुस्तक में इसका इसका नाम मेंशन भी किया गया है। तो आप लिखिए कि प्रस्तुत काव्यांश कवि सुमित्रानंदन पन्त द्वारा रचित युगवाणी काव्य संग्रह की चींटी शीर्षक कविता से लिया गया है और यह कविता हमारी पाठ्यपुस्तक, जो भी आपकी पाठ्यपुस्तक का नाम है और जिस पाठ में संकलित है उस उसका नाम लिख के लिखिए, हमारी पाठ्यपुस्तक के पाठ में संकलित है। उसके बाद प्रसंग, जो अभी पंक्तियां मैंने पढ़ी हैं इनका प्रसंग इस प्रकार होगा कि इन पंक्तियों में कवि ने चींटी की श्रमशीलता का वर्णन किया है और मनुष्य को उससे प्रेरणा प्राप्त करने का संकेत दिया है। तो पहली पंक्तियां चींटी को देखा, कवि पूछ रहा है पढ़ने वाले से, पाठक से, क्या तुमने चींटी को कभी ध्यान से देखा है? वह सरल विरल, वह कैसी दिखाई देती है? वह सीधी, पतली और काली रेखा जो काले धागे के समान हिलती डुलती हुई अपने छोटे पैरों के द्वारा प्रतिपल हर पल मिलती जुलती हुई चलती है। मिलती जुलती से क्या आशय है कि जैसे आपने कभी ध्यान से देखा होगा, चींटियां आपस में बात करती हुई लगती हैं, कभी-कभी एक दूसरे से मिलती हैं, तो मिलती जुलती सी यहाँ पर कहने का आशय है कि ये आपस में एक दूसरे से बात करते हुए, आपस में एक दूसरे के पीछे अपने रास्ते चलती चली जाती हैं। तो कभी कहते हैं कि चींटियों की ये जो पंक्ति है इस प्रकार दिखाई दे रही है। आगे वे कहते हैं वह है पिपीलिका पाती, वह चींटी की पंक्ति है, देखो ना किस भांति। आगे भी कहते हैं कि देखो किस तरह से ये अपने काम कर रही हैं, देखो ना किस भांति काम करती वह सतत कन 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 के चुनती अविरत। तो यहाँ कह रहे हैं कि वह जो चींटी की चींटियों की पंक्ति है, देखो किस तरह लगातार वे अपने काम को कर रही हैं, अपने भोजन के लिए कितना परिश्रम कर रही हैं कि कण कण चुनती हैं और बिना रुके चुनते चुनते उनको एक जगह एकत्र करती हैं, अपने घर ले जाकर उनको एकत्र करती हैं। कभी आप ध्यान से देखना, चींटियाँ चीनी का अगर कहीं पड़ी है तो चीनी का एक एक दाना ले जाएंगी और जहाँ भी उनका घर होगा वहाँ जाके रखेंगी, फिर वापस लौट के आएंगे, फिर एक दाना उठा के ले जाएंगे। तो वही बात ये कह रहे हैं कि देखिए कितनी कर्मठता के साथ वे काम कर रही हैं और यही बता रहे हैं कि अपनी भोजन सामग्री एकत्र करने के लिए कठोर परिश्रम कर रही हैं, एक एक कण को बिना किसी रुकावट के एकत्र करती रहती हैं और इस तरह से वे अपने काम में लगी रहती हैं। फिर आगे वे कहते हैं कि गाय चराती, धूप खिलाती, बच्चों की निगरानी करती, लड़ती अरी से तनिक ना डरती, दल के दल सेना संवारती, घर आंगन जनपथ बुहारती। तो यहाँ जो दल के दल यानी उनका भी दल होता है, उसमें उनके इस तरह के श्रमिक श्रमिक चींटियाँ होती हैं, सैनिक चींटियाँ होती हैं, तो उनके वे समूह में कार्य करती हैं। और आगे वे बताते हैं कि जो चींटियां हैं उनकी अपनी गाय होती हैं, वे अपनी गायों को चराती हैं और यथा समय उन्हें धूप में भी ले जाती हैं। और फिर ये अपने बच्चों की, बच्चे यानी जो उनके अंडे हैं और उनके बच्चे हैं, उनकी देखरेख करती हैं और अपनी सुरक्षा के लिए ये अपने दुश्मन से भी लड़ जाती हैं। और चींटियों के जो समूह होते हैं वो बहुत सुंदर सेना के रूप में पंक्तिबद्ध होकर चलते हैं। और आपने कई बार देखा होगा कि जो मृत जीव होते हैं, झिंगुर विंगुर कॉकरोच कोई पड़ा होता है, उसको ये एक समूह बनाकर बड़े तरीके से पूरे के पूरे मरे हुए कॉकरोच को उठाकर ले जाती हुई दिखती हैं। तो इस तरह से वे घर आंगन जनपद बुहारती, इसका यहाँ कहने का अर्थ है कि चींटियाँ जो हैं वे सफाई का कार्य भी करती हैं, जो गंदगी होती है उनको भी वे दूर हटाती हैं। अब हम इसमें काव्य सौंदर्य देखेंगे। भाषा खड़ी बोली है, शैली वर्णनात्मक है और छंद में आप देखें तुकांत छंद है, गीतात्मकता है, गुण ओज है और तमके तागे सी बताया है, उपमा अलंकार है, फिर कई जगह है अनुप्रास अलंकार, कई जगह है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, मिलजुल, ये पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है यहाँ। और फिर काम करती अनुप्रास अलंकार है और चुनती अविरत में अनुप्रास अलंकार है, कन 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 के में अनुप्रास अलंकार है, कई जगह अनुप्रास अलंकार है।
अगली पंक्तियां चींटी है से लेकर ना टलती तक, इसका प्रसंग आप इस प्रकार लिख सकते हैं। इन पंक्तियों में कवि ने चींटी के गुणों और उसकी क्रियाशीलता का वर्णन किया है। तो अब यहाँ वे पंक्तियां देखते हैं। चींटी है प्राणी सामाजिक, तो कवि कह रहे हैं कि चींटी एक सामाजिक प्राणी है, वह श्रमजीवी है, वह श्रम करके जीती है, वह सुनागरिक है, वह एक अच्छी नागरिक है। तो कवि यहाँ उसे सुनागरिक कह रहा है क्योंकि उनका अपना समाज है, मिलजुल कर वे काम करती हैं और नियमों का पालन करती हैं। समाज में रहते हुए समाज के नियमों का पालन करती हैं और अपनी मेहनत करके वे अपने लिए भोजन एकत्र करती हैं और श्रम करने से घबराती नहीं है, कर्मठ हैं। तो कवि कह रहा है कि चींटी एक सामाजिक प्राणी है और श्रम करके जीती है, वह एक अच्छी नागरिक भी है, परिश्रमी नागरिक की तरह व्यवहार करती है। फिर कहती है, क्या तुमने चींटी को देखा है, उसके मन को देखा है? मन को देखा है प्रश्न पूछकर यह कहना चाहते हैं कि देखो वह अपने मन से कितनी मजबूत है, उसे अपनी लघुता का एहसास नहीं कि वह शरीर से लघु है, छोटी है, परंतु वह अपने कर्म में सदा लगी रहती है, श्रम से घबराती नहीं है। उसका मन देखो कितना मजबूत है। फिर कहते हैं भूरे बालों की सी कतरन छिपा नहीं उसका छोटापन, कि वह एक छोटे भूरे बालों की कतरन के समान दिखाई देती है, उसके समान छोटी सी और पतली दिखाई देती है। उसके आकार का छोटापन किसी से छिपा नहीं है, परंतु वह छोटी छोटी सी होते हुए भी वह समस्त पृथ्वी पर निर्भय विचरण करती श्रम में तन्मय। तो वह छोटी होकर भी, शरीर से छोटी होकर भी सारे सारी पृथ्वी पर यानी सारी धरती पर घूमती रहती है और अपने काम में, अपनी मेहनत में, मेहनत करके काम में लगी रहती है। और आगे कहते हैं कि वह जीवन की चिंगनी चिंगी अक्षय, तो वह जीवन की एक ऐसी चिंगारी है जो कभी नष्ट नहीं होगी, या वह जीवन की कभी नष्ट ना होने वाली चिंगारी के समान है। वह भी क्या देही है तिल सी। अब तिल सी यानी जो तिल एक भी छोटा सा सीड होता है उसके समान उसका कंपैरिजन कर रहे हैं, उसकी तुलना कर रहे हैं। कहते हैं कि उसकी देह एक छोटे से तिल के समान है, परंतु वह जीवंत है, उसमें जीवंतता भरी हुई भरी हुई है, उसमें जीवन शक्ति भरी हुई है। और इस जीवन शक्ति से परिपूर्ण वह यहाँ वहाँ जब घूमती दिखाई देती है, ऐसा लगता है कि मानो वह प्राणों की रिलमिल झिलमिल सी दिख रही है। दिन भर में वह मीलों चलती, अथक कार्य से कभी नहीं टलती। और वे कहते हैं कि दिन भर में वह पैदल ही मीलों तक की यात्रा कर लेती है और परिश्रम से कभी भी नहीं डरती, नहीं घबराती और बिना थके निरंतर अपने काम में लगी रहती है। तो यहाँ चींटी का उदाहरण देकर उन्होंने उसकी कर्मठता को तो बताया ही है, साथ ही साथ उसकी जीवंतता का वर्णन किया है कि वह जीवन में किस तरह से अपने काम में लगी रहती है, सामाजिक नियमों का पालन करते हुए एक अच्छे नागरिक की तरह व्यवहार करती है। और वे कहते हैं कि मनुष्य को भी एक तरह से उन्होंने संदेश दिया है कि मनुष्य को भी उसकी तरह निरंतर अपना कर्तव्य करते हुए अपने जीवन में व्यवहार करने चाहिए। काव्य सौंदर्य में भाषा खड़ी बोली है, शैली वर्णनात्मक है, मुक्त छंद तुकांत है और प्रश्न अलंकार भी है इसमें और उपमा अलंकार भी है, अनुप्रास अलंकार भी है और ओज मिश्रित प्रसाद गुण कविता में है। अब कविता का अगर हम सारांश देखें, शिक्षा देखें पहले इसकी कि कविता से हमें क्या शिक्षा मिलती है, तो आप लिख सकते हैं कि चींटी की तरह अनुशासन में रहकर निरंतर अपने काम में हमें लगे रहना चाहिए और उसकी ही तरह समाज के नियमों का पालन करते हुए कठोर श्रम करना चाहिए। प्रश्न उत्तर में अगर आपसे कविता का सार या कविता का सारांश पूछा जाता है तो वीडियो में आपने इसका भावार्थ समझ लिया है, उसको आप अपने शब्दों में लिख सकते हैं। और शिक्षा क्या मिलती है कविता से कि चींटी की तरह अनुशासन में रहकर निरंतर अपने काम में लगे रहना चाहिए, उसकी तरह समाज के नियमों का पालन करते हुए कठोर श्रम करना चाहिए और हमें एक सुनागरिक बनकर अपने समाज में व्यवहार करना चाहिए। इसके साथ ही यह पाठ यहाँ समाप्त होता है। अगले पाठ की व्याख्या भी जल्द ही मैं पोस्ट कर दूंगी। धन्यवाद।